और मैं आपको एक छोटा सा संदेश में बाटना चाहूंगी जो आप सभी को पता है और ये मानो एक कहानी बताने के जैसा है आप जानते हैं वो द्रिश्टान्त जहापर बोने वाले के बारे में लिखा है और अगर आप मूडेंगे मतिरचित सुसमाचार उसके तेरवे अध्या में और मतिरचित सुसमाचार तेरवा अध्या का उसका तीन से लेकर नौवे वचन तक वहाँ पर उस द्रिश्टान्त के विशे में हम पढ़ते हैं और येशु उस द्रिश्टान का मतलब उसका अर्थ क्या है ये 18 से लेके 23 वचन तक में समझाते हैं और येशु बहुत ही सामान्य तरीके से बात करते थे और परमिश्वर जो स्वर्ख से उतर कर आया है वो इतनी सामानी रिती से बात करता है और आप मान लीजे अगर किसी साइन्टिस्ट को जो वेज्ञानिक होते हैं उसको आप कहिए कि आकर जो बालवाडी के बच्चे हैं उन्हें आपकर कुछ बताये एसा एक वेज्ञानिक जो बहुत बड़े बड़े खोज करने के लिए बहुत बड़े बड़े लोगों के साथ जिसनेきा है और ऐसा एक वेग्यानिक जो ब्रह्मांड के वहाँ पर उसके विशे में उसने बहुत पड़ा है, खोच की है और जैसे जिसने केमिस्ट्री जो होती है उसके बहुत सारे जो फॉर्मूलास होते हैं उसके बारे में जिसने बहुत पड़ाई की है और आप ऐसे वेग्यानिक को कहते हैं कि आकर बालवाडी के बच्चों से आप बात कीजे उनके लिए बहुत मुश्किल होगा और अगर यह केमिस्ट्री का जो वेग्यानिक कहा कर यह बड़े बड़े फॉर्मूला डाइग्राम बना कर चित्र बना कर ऐसे बड़ी बड़ी बाते हैं अगर इन बालवाडी के बच्चों को बताएगा तो यह बिचारे बच्चे कुछ समझ नहीं पाएंगे इसके विश और यह गनितकार किस विशे में कह रहा है वो यह सोचेंगे और क्या आप कलपना कर सकते हैं यिश्व जो राजाओ का राजा है और यह पूरे विश्व ब्रह्मान का परमीशर है और वो यहां पर पूर्थवी पर आया और वो हमें बहुत ही स्वर की अद्बूत बाते कहता है और वो हमसे परमीशर की बहुत महान बातों को कह सकता था और वो ऐसे कह सकता था कि पता है परमीशर ऐसा है परमीशर वैसा है कि कोई मनिश उसे नहीं देख सकता है और वो ऐसे कुछ कह सकता था हमसे जो हमसे बहुत उच्छ स्तर में है और हम सोच सकते थे कि ये तो मुझसे बहुत जादा उच्छ स्तर पर है मेरी समझ से लेकिन इशु जब वो इस पृत्वी पर आया तो उसने बहुती सामाने उधारनों के का उपयोग किया और एक बार एक फरीसी ने येशु से पूछा कि तू हमें एक चिन दिखा आकाश में, तब हम तुछ पर विश्वास करेंगे और येशु ने उत्तर दिया कि नहीं मैं कोई चिन नहीं दिखाऊंगा लेकिन क्या आप जानते हैं जब येशु मरा तो वहाँ पर चिन दिखाई पड़े और जब येशु की मृत्यु हुई तो वहाँ पर भूकम्प हुआ और पूरी पृत्वी जो है पूरे अंदकार से मानो भर गई और वो जगाती वहाँ भी अंदकार चा गया और पूरी जगा अंदकार से भर गई और अंदेरा हो गया पूरे जगत में और ये एक बड़ा चिन था लेकिन उन्हें येशु की मृत्यु तक इंतजार करना था कि वह इस चिन को देख सके और जब वो इस फृत्वी पर था तो वो ऐसे बात करता था मनो वो जएसे बच्चों से बात कर रहा है और वो बहुत सामानय सामानय बातों को वो कहता था जैसे येशु ने इस दृष्टांत को कहा है बहुत ही मुश्किल तरीके से नहीं कहा और जो स्वर्गिय बाते हैं वो बहुत महान है लेकिन परमेश्य का धन्यवादी की एश्व हमारे लिए कितनी उसको सामान्य बना देता है और बच्चों के समान हमें वो समझाता है और एक सामान्य बच्चा एक बहुत ही साधरन बच्चा भी उसको समझ पाएगा और बहुत ज़्यादा बुद्धिमान बहुत ज़्यादा ग्यानी वो बच्चा ऐसे नहीं लेकिन केवल वो बुद्धिमान बच्चा ही नहीं लेकिन छोटे सामाने बच्चे भी इसको समझ जाएंगे और एक बार येश्व ने ऐसे कहा कि पिता मैं आपका धन्यवात करता हूं कि आपने ये सारी बातों को बालकों पर प्रकट किया है और आपने इनको बुद्धिमानों पर और ग्यानियों पर नहीं परकट किया है और हम इसे मत्ती 11 अधिया में पढ़ते हैं और इस त्रिश्टान के अंदर हम एक बोने वाले के विशे में पढ़ते हैं और हम सभी इसको जानते हैं और हम जानते कि कैसे एक बोने वाला बीच बोने निकला और उसने बीच को बोया और बोने वाला वो है जो परमेशर के वचन को का प्रचार करता है और हो सकता है वो कोई संदेश है वो हो सकता है वो कोई प्रचारक हो और ये भी कि जब हम परमेशर का वचन पड़ते हैं तब परमेशर खुद हम से बात करता है सीधे तोर पर और इस प्रकार से हमारे अंदर बीज बोया जाता है और जो मिटी है वो हमारा रिदे है हम खुद है और हमारा रिदे है आपको याद ही जब परमेशर ने आदम को बनाया तो उसने आदम को मिटी से बनाया और हम सारे लोग मिटी है और जब हम मर जाएंगे तो सारे हम मिटी में ही जा मिलेंगे और हम मिटी है और मिटी जो है वो हम है और जो भूमी है वो संसार है और जो बीज है वो परमेशर का वचन है और परमेशर का वचन जो हमारे रिदे हों में बोया जाता है और अलग-अलग समय उपर हमारे रिदे में बोया जाता है और हो सकता है आप जब सबा में बैठे तब हो सकता है जब आप खुद परमेशर का वचन पढ़ते हो तब और फिर किसी प्रचारक के माध्यम से या कोई संदेश हम सुन रहे उसके माध्यम से और इस प्रकार से बीज हमारे रिदे हो में बोया जाता है और क्या आप जानते है कि परमेशर कहता है कि अलग-अलग तरह की मिट्टी है और अगर एक मिट्टी है जिसमें बहुत सारे पत्थर है और बहुत जादा वो बुरी मिट्टी है तो हम उस मिट्टी को अच्छे मिट्टी में परिविर्तित कर सकते हैं और यह बहुत ही एक अद्बूत चीज है इस द्रिश्टान के विशे में मिट्टी के अंदर जो पत्थर है वैसी एक मिट्टी हूँ और जो सड़क का किनारा है या काटे है या ऐसे सब है लेकिन ऑसी हालत से हम एक बुरी मिट्टी के मिट्टी है लेकिन उससे हम अच्छी हूँ मिट्टी में परिवर्तित हो सकते हैं यह बहुत ही अद्बूत इस द्रिश्टान में लिखा है इसके विशे में और इस द्रिश्टांत के अंत में जो एक और चीज जो मैं कहना चाहते हूं, ये शु कहते हैं कि अंत में आपको इस मिट्टी के माध्यम से फल पाओगे और फल क्या है, कुछ लोग सुचते हैं अगर मैं अच्छी मिट्टी हूँ और अगर मैं आग्या मानूंगी तो और तो सबको ऐसे लगता है, उसका फल का आर्थ है कि मुझे अच्छी नौकरी मिल जाएगी और मैं अपने परिक्षा में अच्छा करूंगी यह सारी बाते केवल एक शन भर की बाते हैं और यह सब परमेशर हमें देगा, इसमें कोई मैं इंकार नहीं कर रही लेकिन इससे भी कई अधिक बहतर चीजे हमारे लिए आगे इंतजार कर रही है और वो है पवित्रात्मा का फल और अगर आप मेरे साथ मुड़ेंगे गलाती उसके पाच अध्य हैं के 23 वचन में वहाँ परम पढ़ते हैं पवित्रात्मा के फल के विशे में और उसका आर्थ यह है येश्यू मसीग का एक चरित्र हमारे अंदर होना एक येश्यू का सोबा होना और गलातियों पाच उसके 22 और 23 वचन में हम पढ़ते हैं कि पवित्रात्मा का फल यह क्या है वो यह है प्रेम आनंद मेल धीरज कृपा भलाई विश्वास नम्रता और सैयम है और हर एक ये जो फल है उस एक एक विशय के ऊपर हम सोच सकते हैं मनन कर सकते हैं और उसके ऊपर पूरा एक मानो एक संदेश दे सकते हैं इसलिए मैं आप से कहती उस पर मनन करो जिए प्रबु मेरे पास क्या अदूद प्रेम है मेरे अंदर क्या मेरे अंदर आनंद है प्रबु आप ये सारी बातों पर मनन कीजे जब कभी आपको समय मिलता है तो आप इस पर मनन कीजे और यही वो फल है जो परमेशर चाहता है कि हमारे पास हो और अभी हम अलग-अलग प्रकार के मिट्टियों के विशय में देखेंगे जहाँ पर जो बोने वाला है जो खुद परमेशर है जो बोता है जो हमारे रिदेव में बोता है और हम अपने बारे में विचार करें मान लिजए कि हम किसी एक सभा में बैटे है और हम परमेशर का वचन वहाँ पर सुनरे है और वहाँ परमेशर का वचन प्रचार किया जारा है और हो सकता है कि कुछ लोग वहाँ पर जो बैटे है वो मानो जो मिटी है जो सड़क के किनारे की मिटी है वैसे हो सकते है और ये बहुत ही बड़ा एक प्रलोवन है जवान लोगों के लिए कि वो सड़क की किनारे में बैठे सड़क का किनारा क्या है और कौन सा एक सामान्य संसार की बात है जहाँ पर लोग हमेशा आया जाया करते है जहाँ पर लोगों को आत्मीक बातों के विशे में कोई परवा नहीं है और जो हर एक लोगो करता है हर एक लोगो करते हैं वह सड़क का किनारा और यह जो सकता है कि हम भी उस सड़क के किनारे बैठे रहे और हम ऐसे सोचे अपने बारे में माफ कीजे हम जब सड़क की किनारे बैठे रहे हैं सड़क की किनारे वाले लोग हो सकते हैं और सबा में बैठे होंगे मैं आपको बताऊंगी मैं क्या कहना चाहती उसका आर्थ क्या है और हम अगर एक सबा में बैठे हैं और जो यह प्रलोबन है किशोर आवस्ता के बच्चों के बीच अंदर और तब दूसरे लोगों के विशे में विच्चार करना या फिर किसी को फोन के उपर मैसेज करना और यह देखना कि मैसेज़ क्या आए है या कोई मूवी के बारे में आ जाता है फोन में या फिर कोई अच्छानक दूसरी बात आ जाती है कोई खबर आ जाती है हम शारिरिक तोर पर तो उस सबा में बैटे है लेकिन हमारा मन बहुत दूर है और यही उसका अर्थ है कि सड़क के किनारे की मिट्टी होना और कई बार ऐसा हो सकता है कि हम एक अच्छी मिट्टी है लेकिन हम ऐसे तरीके से उससड़क के किनारे की मिटी बन जाते हैं हमें लिखते हैं और हमें बहुत ज़यादा सावधान रहना है जब कभी आम सबह हमें बैठते हैं तब और हो सकता है कुछ लोग सबह में बैटे हैं और वो नोटस लिख रहे हैं जो सिखाय जा रहा है बताय जा रहा है उसको लिखकर रख रहे हैं लेकिन उनका रध है बहुत दूर है और वो शायद हो सकता है किसी लड़के के बारे में या किसी लड़की के बारे में सोच रहे हैं या फिर किसी बोजन के विशे में सोच रहे हैं या फिर किसी वस्तर के विशे में सोच रहे हैं और या फिर कोई ऐसी घटना के विशे में सोच रहे हैं जो हुई है और यह सारी बाते वह हैं कि सडक के किनारे में रहना बैटना और माफ कीज़े जो सड़क के किनारे जो मिट्टी है उसके विशे में और या फिर ऐसा हो सकते हैं आप वहां पर सभा में बैठे हैं लेकिन आप अलग तरीके से सोच रहे हैं यह सोच रहें कि हाँ यह यह तो संदेश मैंने कई बार सुना है और फिर आप इसलिए उस संदेश से अपने आपको अलग कर देते हैं और आप ऐसा भी सोच सकते हैं सभा में बैठे हुए कि हाँ यह संदेश यह तो मेरे लिए नहीं है मेरे जो पीछे बैठा हुआ है उसके लिए है यह तो मेरे मां के लिए है वह ऐसी है उसके लिए यह संदेश है और हर एक जो वचन सभा में प्रचार किया जाता है वह हम अपने लिए लागू करना और कहना है कि परमेशर यह जो वचन में सुन रही हो सिर्फ सभा में ही नहीं शायद हो सकता है आप ओनलाइन सुन रहे हो या किसी भी माध्यम से सुन रहे हो या फिर आप परमेशर के वचन में उसको पढ़ रहे हो फिर आप उसे बहुत हलके में नहीं पढ़े और कई बार मैं इस बात का ऐसास कर पाती हूँ मैं बहुत जादा बाइबल पढ़ लेती हूँ और फिर मुझे ऐसा लगता है मैंने बहुत कुछ पढ़ लिया है लेकिन मुझे उसमें से सच में कुछ मिला है या नहीं I want to read it again तो फिर मैं सूचते हूं मुझे फिर से पढ़ना है और फिर मैं यह सूचते हूं खिर से पढ़ना है और ऐसे 2-3 बार जब मैं पढ़ती हूं फिर और फिर एक अच्छानक से सोने जैसा परमेश्व का वचन आ जाता है और परमेश्वर मुझसे कहता है, देखो ये वचन तुमारे लिए है, उसे थामे रहो, और इसे थामे रहना, क्योंकि शायद आज इसकी तुम्हें जरूरत नहीं है, लेकिन कल शायद तुम्हें इसकी जरूरत पढ़ सकती है, और ऐसे ही हमें परमेश्वर का वचन पढ़ना है, और हमें सडक के किनारे नहीं बैठे रहना है, और हम जितने भी लोग परमेश्वर के राज्ये में आए है, हो सकता है, हम सभी लोग जो सडक के किनारे बैठे हुए, उस अवस्ता से होकर परमेश्वर के पास आए है, लेकिन आप उस सडक के किनारे, उस मार्क के किनारे उधर ही बैठे ना रहे और दिन में सपने ना देखे और जब किशोर अवस्ता या जवानी के अवस्ता होती है यह ऐसे दिन होते है जो बहुत मुश्किल की दिन होते है यह इसलिए मुश्किल होते हैं कि इस समय आत्मिक बातों पर ध्यान लगाया रहना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि बहुत आसानी से इस उमर में हम विचलित हो जाते है और हमारे अंदर जो हर्मोन्स है वो अंदर बदलते रहते हैं उसके अंदर कारी होता है और बहुत सारी लड़किया दिन में सपने देखती है और ऐसे कालपनिक दुनिया में जीती है लड़किया और मैं ऐसी हूँ, मैं इस फलाने विक्ती से मेरा विवा हो गया है, ऐसे सोचती है मैं यह कर रही हूँ, मैं वह कर रही हूँ, ऐसे वह सोचती है मेरे पास धन है, मेरे पास फलाना है, ऐसे कलपनाहों में जीती है और दिन में सपने देखती है, दिन में सपने ही देखते रहती है और यह सारा जो प्रलोबन है, जो खिशोर अवस्ता के बच्चों के अंदर का बहुत बड़ा एक प्रलोबन है और जब हम और बड़े होने लगते तो हमें कहना है कि प्रभ inherently गिरना नहीं है इसके अंदर, और जब अगर आप अपने आपको इस विचार के लिए सौब देते हैं, तब ये विचार मानो एक दानो के बराबर है, और एक वचन है, जहां पर ऐसा लिकाई कि हमें हर इक विचार को कैद में ले आना है, और वो है दूसरा कुरंटियू, उसके दसवे अद्ध है कि पाचवे वचन में ऐसा लिखा है, और प्रभू ये विचार है, ये प्रलोबन है और ये बुरी बात मेरे अंदर जो मुझे जक्कड रही है, सारी बातों को मैं मसी के आदिनता के कैद में लाना चाहती हूँ, और मैं उस विचार की गुलाम नहीं होना चाहती, उसकी कैदी नहीं होना चाहती, और वो विचार मेरे कैद में रहना चाहिए, वो मेरा कैदी बनना चाहिए और उस विचार के उपर मैं नियंतरन करनी चाहिए दूसरा कॉरंथियो 10 उसका पाच्वा वचन हम उस वचन को देखेंगे और याकूब ऐसे लोगों के विशे में कहता है जो दो मन के है और यह सारे लोग दो मन के जो है वो उस सड़क के किनारे के लोग है और याकूब की पत्री पहला अध्ध है उसका आटवा वचन है वहाँ ऐसा लिखा है और याकूब उसका एक चौबीस में ऐसा लिखा है और ये वचन जो है हम याद रख सकते इसे और मानो एक चीज ऐसा एक रवया रखना हलके में लेना चीजों को जैसे एक वेक्ति वहाँ पर उधारन दिया गया है कि अपने आपको आइने में देखता है और फिर देखता है उसके मूँ में कितने धब्बे लगे हैं कितनी गंदगी हैं लेकिन वह उसके लिए कुछ करता नहीं है कारिय के रूप में उसे ऐसे ही छोड़ दिता है और इसका जो हमें आइने के माध्यम से हमारा चेहरा दिखाया जाता है उसका उद्देश क्या होता है यह नहीं होता है कि हमें सराना करनी है अपने चेहरे की नहीं इसलिए नहीं और ऐसे देखने के लिए नहीं हां यहां यहां गंदगी लगी है मुझे साफ करना है लेकिन ऐसा उद्देश है कि हमें उसको साफ भी करना है उसके लिए कुछ कारिय भी करना है यह उसका उद्देश है और परमेशर का वचन एक आईने की समान है और हम बहुत प्रलोबित होते हैं परमेशर के वचन को हलके में लेने के लिए और हम ऐसे सुचते हैं ठीक है मुझे सही लगा तो मैं उस वचन के आग्या मानूंगी अगर मुझे महसूस नहीं होता है उसको आग्या मानने की तो ठीक है मैं अगली बार मानूंगी ऐसे एक हलका रवया वचन के लिए और हम फिर ऐसे सोच सकते हैं मैं जब बड़ी हो जाओंगी और ज़्यादा तब मैं आग्या मानूंगी और यह सारी दो तरह का जो मन है इसे हमें दूर करना है और यह सारी बातों को दूर करना है और जो हमें दो मन का बना देते हैं और फिर यह उन लोगों के सडक के किनारे के जो मिट्टी है उनके विशह में यह मैंने थोड़ा बताया और दूसरे श्रेणी के लोग वो है जो पत्रीली भूमी जिनको कहा गया है और हाँ मैं एक चीज़ आपको कहना भूल गई हो कि जो सडक के किनारे में जो मिट्टी है वहाँ पर जब बीच बोया जाता है तो क्या होता है उस मिट्टी का और वहाँ पर क्या होता है कि शैतान एक पक्षी के रूप में या एक चिडिया के रूप में ऐसे बन कर गिद के समान वो वहाँ आता है और उस बीच को उदर से छीन कर वो वहाँ से ले जाता है अपने साथ और जो परमीशर का वचन उस मिट्टी के अंदर बोया गया है जो सडक के किनारे की लोग है तो उसको वह चुरा कर ले जाता है और वह बीच अंदर जाकर उसकी जड़े पकड़ने से पहले ही हो सकता है वह जड़े पकड़ने पर ही है पर उसी शन आकर शैतान उसको चीन कर ले जाता है परमिशर का वच्छन है वो बीज और शैतान ऐसे करता है और आपको अगर इसके बारे में देख उसको वेवारिक तोर पर अगर जानना है तो आप एक कप लिजे उसके अंदर आप एक बीज को डाले तो वो बढ़ेगा नहीं और कैसे बच्छे लोग ऐसे एक कविशलेशन करते है कि कैसे वो लोग उस बीच को एक कप के अंदर वो लोग डालते है और कोशिश करते है उसे बढ़ाने की उसमें पानी डालते है और एक पेपर उसके अंदर डालते है और फिर वो बढ़ता है ऐसे और सड़क की किनारे के उपर जो मिट्टी है वहाँ पर एक सूकी भूमी है वहाँ पर शैतन आकर वो बीच को छीन कर ले जाता है और हो सकता है पूरे सभा में हम मीटिंग में तो बैटे हैं सभा में तो बैटे हैं लेकिन हम उस सड़क की किनारी की मिंटी के समान वैसा एक रवया लेकर बैटे हैं और जो कुछ वहा प्रचार किया गया, उसमें हमारे अंदर उससे कोई बदलाव नहीं आया और उससे हमारा कोई लेना देना ही नहीं हुआ, ऐसे हुआ इसलिए प्रिय बहनो उस सड़क के किनारे पर बैठे ना रहे, लेकिन अपने मसी जीवन को गंबीरता से ले और फिर परमेशर हमें मदद करेगा कि हम वो अच्छे मिट्टी के स्तर तक आज पहुँच सके और दूसरे श्रेणी के लोग है, जहाँ पर वहाँ पर मिट्टी तो है बहुत सारी, लेकिन बहुत सारे पत्थर है वहाँ पर जो एक पत्रिली भूमी है, और क्या है पत्थर, और मैं पत्थर को ऐसा मानती हूँ जैसे जो कठोरता हमारे अंदर जीवन में आ जाती है, वो है हो सकता है वो हमारे पुष्ट भूमी के कारन हो, हो सकता है अमारी परमपराओ के고 कारन हो, या हमारे अविश्वास के कारन हो, और ऐसी हमारे अंदर एक कडवाओट हो कि क्यों ये मेरे साथ क्यों हूआ आए से, और हमारे अंदर ऐसी एक कड़वावट हो सकते हैं ऐसे मैंने लोगों को कहते हुए सुना है और जो लोग ऐसे नास्तिक लोग जो वो ऐसा कहते हैं कि अगर परमेशर है तो फिर इस दुनिया में इतनी गरीब ही क्यों है और फिर वो कहेंगे कि क्यों ये देश में ऐसा हुआ वो देश में वैसा हुआ जैसे मानो उनके रिधे के अंदर एक पत्थर है जो कठोर है और उन्हें वो परमेशर की करीब आने से रोकता है क्या आप कलपना कर सकते हैं और हो सकता है कठोरता हमारे अंदर इसलिए आई हो क्योंकि कोई दुखद घटना हमारे साथ हुई हो और हो सकता है एक समय हम बहुत अच्छी मिट्टी हुए हुआ करते थे लिकिन ऐसा हो गया कि हमारे अंदर बहुत सारे पत्थर आ गया अचानक और जैसे मैंने आप से कहा कि हम एक श्रेणी से दूसरे श्रेणी के अंदर हम बदल सकते हैं अगर हम इसको लेकर सावधानी नहीं बरकते हैं तो और पत्थर ऐसे हमारे अंदर आ सकते हैं मानो जैसे दूसरों के लिए नफरत आ सकती है और मेरी मा क्यों मेरे प्रती इतनी कठोर है वो क्यों इतनी सक्त है और आप खुद अपनी जीवन के विशे में विचार करके देखिए कि क्या आपके जीवन में ऐसे भहत सारे पत्थर है किसी के परती आपके अंदर नफरत हो सकती है हो सकता है कि अश हमा करने वाला एक रवया हो और हो सकता है कुछ सालों पहले किसी ने आपसे कुछ कहा हो लेकिन वो नफरत मानो बहुत बड़े पत्थर के समान आपके अंदर है जो दबाती हो परमेशर के बीच को और उस मिट्टी के लिए वाहा कोई स्तान ही नहीं बचता है फिर और आप ऐसे पत्थर से पीछा छोड़ाईए और आप कहिए कि प्रभु ऐसा हो गया और ये मेरे दियंतरन के बाहर है और आप प्रभु से कहिए प्रभु मैं खुद इसको नहीं निकाल सकती हूँ आप निकाल कर फेकिए और प्रभु मेरे मिट्टी को आप और कोमल बना दीजे ताकि आपके बीच के लिए वो तयार हो सके और ये एक चीज है जो हम कर सकते हैं और आप ऐसे नहीं कह सकती कि मैं तो एक कठोर वैकती हूँ मेरे अंदर बहुत पत्थर जैसी वैकती हूँ और मेरा सरनेम ही है जो रॉकी है मैं उसे बदल नहीं सकती और हमारा सरनेम जो है वो रॉकी हो यानि पत्थर जैसा कठोर वेकती पर फिर भी परमेशर हमें बदल सकता है उससे भी और लेकिन मसी जीवन का यही तो सबसे बड़ी एक अद्बूच चीज है परमेशर हमें बदल सकता है और हो सकता है बहुत बड़ा ऐसा पत्थर हो जिसे हम हिला भी नहीं सकते है परमेशर उसे निकाल कर फेक सकता है और जब कभी संदेश शुरू हो जाता है तब तुरंद आप अपने दिन के सपनों में चली जाती हो और बले ही ये बड़ा जो एक पत्थर आपके अंदर है इसे भी परमेशर निकाल फेक सकता है आपकी जीवन से दिन में सपने देखना ये बहुत बड़ा एक प्रलोवन है और बहुत सरी जवान लड़किया है उनके लिए ये मानों एक बहुत बड़े दानों के समान है और शैतान बहुत ज़्यादा चालाख है और जैसे ही संदेश शुरू होता है सबसे पसंदी था जो प्रलोवन है वो आ जाता है ये दिन में सपने देखने वाला और आपका ये प्रभू इस शेत्र में मैं कई बार गिरी हूँ प्रभू आप मेरे अंदर से ये पत्थर को निकाल कर फेकिये फिर परमेशर आपके लिए वो करेगा और अब ऐसे दूसरे लोग लड़किया है जो बहुत जादा जो बुद्धीमान है जिनोंने विज्ञान की पड़ाई की है जो कॉलेज में जाती है और जैसे वहाँ पर जो सिखाने वाले जो टीचर है शिक्षक है वो उस एवोलिशन जो थैरी है जो और ऐसे अविश्वास पर प्रभू पर आविश्वास लाने वाली जो बाते है उसको आपने सीखा हो और जहाँ पर वो लोग ऐसा भी सिखाते हैं कि कोई परमेशन नहीं है और जैसे कैसे एक नए नए विशे आते हैं जैसे सम लेंगे लोगों के विशे में ऐसे सब चीज़े जब आती हैं और लोग इसके विशे में बात करना चाहते हैं और दूसरे धर्म के बारे में और बहुत सारे ऐसे मार्ग है स्वर्ग में जाने के लिए ऐसे सब विशे और लोग हमें इसके विशे में चर्चा हमसे करना चाते हैं हमारी लिए मानों यह बहुत बड़े पत्थर के समान है और अगर कोई आपसे यह सवाल पूछता है कि इस दुनिया में बहुत सारे धर्म हैं जो हमें स्वर्ग तक ले जाते हैं बहुत सारे मार्ग हैं तो आपको उन्हें उत्तर देनी की जरूरत नहीं है लेकिन मन में आपको यह सोचना है और आपको अगर कोई पूछता है और आपके पास यह जवाब तयार है तो प्रेरी तो उसका चार अध्या का बारवा वचन वहाँ ऐसा लिखा है और वहाँ लिखा है केवल एक ही मार गये स्वर्ग में जाने का और आप चाते हैं तो हम उस वचन में जाएंगे उसे देखेंगे प्रेरितों के काम उसका चार अध्याय का बारवा वचन और उद्धार किसी और से नहीं क्योंकि स्वर्ग में पृत्वी पर मनिश्य के बीच में दूसरा और कोई नाम नहीं दिया गया है जिसके द्वारा मनिश्य उद्धार पा सके और अगर आप सोच लीजे अगर आपके पस ऐसा एक प्रलोवन आता है और सामने वाला जो कोई वेक्ती है वो बहुत अच्छा वेक्ती हो और आप सोचते हो कि वो वेक्ती स्वर्ख जाने के लायक है या वो लड़की वो स्वर्ख जाने के लिए योग के है लेकिन आपके रिधे में आप जानते है कि केवल एक ही मार्ग है कोई और मार्ग नहीं है और यह एक वचन है जो आप अपने रिधे में जिसे आप याद रख सकते है और अगर आपकी पत्रिली भूमी है तो आप अगर अपने मसी जीवन में गंबीर नहीं हो लेकिन फिर भी पर्मिशर हमेरी सहायता कर सकता है और येशु वो पत्थरों को हमारे जीवन से बाहर निकाल सकता है और एक और ये सुन्दर वचन है जिसे हम याद रख सकते है और फिलिपियो उसका दूसरा अध्य का तेरवा वचन और कैसे इन पत्थरों को मैं अपने जीवन से बाहर निकाल सकती हूँ फिलिपियो उसका दूसरा अध्या का तेरवा वचन और वहां लिखाए क्योंकि परमेशिर ही है जिसने अपनी सो इच्छा निमित तुमारे मन में इच्छा और काम दोनों बातों के करने का प्रभाव डाला है और प्रभू से कहिए कि प्रभू ये पत्थर जो ये बहुत बड़ा है कि मैं इसे अपने से दूर करूँ और ये मेरे लिए मानू बहुत बड़े दानाओ के समान है प्रभू मुझे आप इच्छा दीजे कि ये पत्थर मेरे जीवन से निकाला जा सके और प्रभू आप इस पत्थर को मेरे जीवन से हटा दीजे और इसलिए आप ये वचन को याद रखिए फिलिपियों उसका दो अध्याय का तेरवा वचन और लिखाए कि वहाँ लिखाए क्योंकि परमेशर है और हमें बहुत तिवरता से परमेशर से मांगना है और परमेशर कोई जादू करके आकर ऐसे उसे ले नहीं जाएगा हमारे अंदर से और हमें परमेशर से मांगना है क्योंकि परमेशर ने हमें मुफ्त एक स्वयम ये इच्छा दी है स्वतंतर इच्छा और हमें खुद मांगना है कि प्रभू आप मुझे इच्छा दीजे ताकि आपकी इच्छा कर सकूँ और मुझे मदद कीजे कि मैं आपकी इच्छा कर सकूँ और यह बहुत ही सुन्दर वचन है और फिर परमेशर हमें ऐसे स्तर तक ले आएगा जहां पर हम उस रेनी के लोगों में आ जाए जो अच्छे मिट्टी के समान है और हमें अपने मसी जीवन को बहुत गंबीरता से लेना और हमें यह सारे प्रशन अपने मन में नहीं रखने है क्यों बिमारी है, क्यों यह है, क्यों वो है और दूसरी चीज लोग जिसका सामना कर रहे है यह सब परमेश्री की जिम्मेदारी है परमेश्र उन सारी बातों की देखबाल करेगा यह हमार इस काम नहीं है और हम कहते हैं, क्यों यह बच्चा पंग पैदा हुआ है और अगर आप मुझ से पूछोगे तो मैं कहूंगी जाकर परमेश्र से पूछिए और आप ऐसे सवाल पूछ सकते हैं, क्यों यह फलाने वेक्ती के जीवन में ऐसी धुकत घटना हुई और परमेश्र ने उसके अनुवती दिये और एक दिन परमेश्र उसका जवाब देगा यह हमारा काम नहीं है और के हम इतने बुद्धिमान बन कर सब कुछ समझ जाए और हम तीसरे श्रेणी के लोगों में जाएंगे और यह जो बीच है जो काटों के अंदर बोए गए है और जहाँ पर उस काटे की बीच में बहुत सारे जो जंगली पौधे बढ़ते हैं ऐसे सारी बहुत सारी बाते उसके अंदर आती है वहाँ पर बीच तो बोया जाता है और यह मैं यह कहना चाहती हूँ कि जो पत्रिली भूमी है वहाँ पर जब बीच बोया जाता है वहाँ पर क्या होता है वह मैं आपको कहना चाहती हूँ और जब उस पत्रिली भूमी पर बीच बोया जाता है और परोवन आता है तब वह सूख जाता है और वो उस जीवन जो इश्वरी जीवन परमेशर हमारे अंदर चाहता है वो उसमें नहीं रह पाता है और बीच तो बोया गया एक इश्वरी जीवन के लिए और क्योंकि उस पत्रिली भूमी के कारण बीच तो बोया गया लेकिन जड़ पकड़ने के लिए वहाँ पत्थर के कारण जगा नहीं है तो फिर वो जो पौदा है वो सूक जाता है और उसी प्रकार से जो उस मिटी जो जहांपर काटे है और वहाँ पर बहुत सारी मिटी है लेकिन वहाँ जब बीच बोया जाता है और फिर वो बढ़ता है वो बीच लेकिन वहाँ इतने ज़ादा काटे है और इतने काटों के होने के कारण उस पौधे को बढ़ने के लिए वहाज स्तान नहीं मिलता है और जैसे मान लिजे कि इश्वर ये सुभाव को बढ़ने के लिए स्तान नहीं मिलता है और क्या है ये काटे? और इसकी तो बहुत बड़ी सूची है एशु ने खुद इसके विशे में कहा है और अगर आप वहाँ पर उसके वुवरन के बारे में पढ़ेंगे और बाकी के वचनों में जब आप देखेंगे और इशु कहता है कि जैसे इस संसार की जो चिंता है वो है काटे और यह जो लोब का जो चल है, जो हम लालच करते हैं और यह एक ऐसी श्रेणी है, जहाँ पर हम जो जवान है या बुजुर्ग है हम में से हर एक जन इसमें गिर सकता है इस संसार की चिंता है और जब आप एक विध्यारती है, आपकी पढ़ाई की चिंता है और यह सारी बातों को सोच कर देखिए, जब आप एक नौकरी करने वाले वेक्ती है और जैसे कैसे दूसरे लोग आपके प्रति अन्याए करते है और कैसे आपका फाइदा उठाते है और आपके नौकरी के शेत्र में ये सारी बाते हो सकती है और जब आप विवा करने के लिए आपकी इच्छा हो लेकिन आपके माता पिता है ऐसे अलग-अलग जो आपके लिए साथी लेकर आते हो हो सकता है एक संसारिक विक्ति आपके जीवन में आ जाता है और आप उसे पसंद करने लगते हो और फिर आप उसे घुल मिल जाते हो और इस संसार की चिंता है और धन का जो चल है उसके प्रती जो प्रेम है और कभी-कभी हम सूचते हैं कि मेरे पास पैसा हो तो मैं ये कर सकती हूँ और परमिश्र इस बात को जानता है अगर वो हमें बहुत सारा पैसा देगा तो हम उसे बहुत गलत बातों पर बरबात कर देंगे उसको वेर्थ गवाएंगे या फिर हो सकता है हम उसे इतना प्रेम करेंगे कि हम उसे अपने लिए ही जकडे रहेंगे और खुद के लिए उसे स्वार्थी रूप से इस्तमाल करेंगे और हम गलत बाते कर सकते हैं पैसो को लेकर और पैसो के प्रती जो प्रेम है वो सारी बुराई की जड़ है ऐसे परमेशर का वच्छन कहता है और परमेशर का धन्यवाद हो की बहुत सारा पैसा वो हमें नहीं देता है क्योंकि धन के अंदर वहाँ पर बहुत चल है और बहुत लोग पैसो का पीछा करते हैं लेकिन यह अच्छी बात है कि अगर आप अच्छा पड़ाई करें और आपके नौकरी के शेत्र में अच्छा करें और अच्छी एक नौकरी पाले और आपको बहुत अच्छी एक तंखा मिले फिर लेकिन आपको ऐसे सुचना है कि प्रभू ये पैसा मेरा नहीं है और प्रभू आपने मुझे मदद कि मैं अच्छी पड़ाई लिखाई करू और आपने ये तनखा पैसा मुझे दिया है और प्रभू आप मुझे दिखाईए कि मैं कैसे किस प्रकार से इस पैसों का इस्तमाल करूँ और खुद के लिए ही नहीं केवल और मैं खुद के लिए बहुत सारा कपड़ा लूँ, खरीदू, बहुत जादा और दूसरे लोगों को दिखावा करूँ और प्रभू मुझे बताईए कि मैं इस पैसों को लेकर क्या करूँ और कैसे मैं दूसरों की मदद कर सकूँ कैसे मेरे माता पिताओं की मदद कर सकूँ या फिर इसे भविश्य के लिए मैं बचत करके इसे रख सकूँ और हो सकता है ऐसा समय आएगा जब बिमारी आए और ये पैसो की मुझे जरूरत पड़े और तब मुझे पैसा चाहिए हो और अगर कलीसिया में कोई बिमार है और मैं उसे जानती हूँ और उसे पैसो उसे मैं मदद कर सकती हूँ किसी के शायद पड़ाई लिखाई के लिए मैं मदद कर पाहूँ पर मीशर दिखाएगा लेकिन उसके अंदर एक चल है और बाइबल के भाग में हम पड़ते है कि पैसा ये बुरी चीज है क्योंकि एसा कही पर भी ऐसा हम नहीं देखते है कि अच्छा पैसा ऐसा नहीं देखते है क्योंकि पैसो का जो बहुत बड़ा एक प्रलोवन हमारे सामने होता है और ये हमारे लिए बुरा पैसा बन जाया और हम इसे गलत तरीके से इस्तमाल करने लग जाये और कैसे दूसरे चरम तक लोग चले जाते हैं कि इसको कैसे जुआ खेलने के लिए जैसे गलत कामों में इसका गलत दूरोप्योग करने लग जाते हैं we may not be in that category हो सकते हैं हम इन श्रेनी के लोगों में नहों लेकिन फिर भी हमारे लिए एक छल के समान बन जाये उसके लिए हमारे सामने एक प्रलुवन है और इसलिए हमें पैसो को लेकर लिपत नहीं होना चाहिए धोका नहीं खाना चाहिए और उसी से इसी में जकड़े नहीं जाना चाहिए और अच्छी नौकरी और मुझे बहुत अच्छा नौकरी मिले और प्रमोशन मिले उन्नती मिले और लोग इसको पाने के लिए वो दूसरों को पीछे करके आगे जाते है और वो दूसरों के ऊपर चड़ कर उच्छा जाना चाहते है उसके अंदर बहुत सारा ब्रश्टता है बहुत सारी इसलिए येशु ने उस धन के चलकों के बारे में हमें बताया है और लोग के विशे में बताया है और ये कुछ ऐसा है जिसके विशह में येशु हमें चेतावनी देता है